प्रिय मित्रों, हम Danik Sri Ramchritmans ki katha आपको सुनाते हैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। आप लोगों से सादर अनुरोध करते हैं, विनती करते हैं कि मेरे चैनल पर आके और मेरे द्वारा कही गई राम कथा को सुने और मेरे द्वारा कही गई कथा में कोई अगर त्रुटियां हो तो आप अपना बहुमूल्य सुझाव कमेंट के माध्यम से देंगे। आज का जो प्रसंग है कि भगवान श्री राम माता सीता को समझा रही है कि वन में नहीं जाना चाहिए आपको, आपको सास ससुर की सेवा करनी चाहिए, इससे बढ़कर कोई पुण्य का काम नहीं है। वन में बहुत तरह के निश्चर हैं, जानवर हैं, इसलिए आप घर पर ही रहिए और सास ससुर की सेवा कीजिए। लेकिन सीता जी मानने के लिए तैयार नहीं हैं। तो आइए कथा को आगे की ओर बढ़ाते हैं कि सुनी मृदु बचन अमनोहर पिय के, आलोचन ललित भरे जलसिय के, शीतल शिख दाहक भई कैसे, अचकई शरद चंदनी सी जैसे। प्रियतम के कोमल तथा मधुर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री राम जी की यह शीतल शिख उनको कैसे जलाने वाली हुई, जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। औ तरुण आब अबिकल बैदेही, अत जन चहत सुचि स्वामी सनेही। अबरवसरो की अबिलोचन बारी, अधरि धीर जूर अवनि कुमारी। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे यह सोचकर व्याकुल हो उठी कि मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं। नेत्रों के जल आंसुओं को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर लागी सासु अपग कह कर जोरी, अक्षम विदेवी बरी अभिनय मोरी। अदिन्हि प्राणपति मोहि सिख सोई, अजेहि विधि मोर परम हित होई। सामने पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी कि हे देवी, मेरी इस बड़ी भारी ढिठाई को क्षमा कीजिए। मुझे प्राणपति ने वही शिक्षा दी है जिससे मेरा परम हित हो। मैं पुनि समुझी अदिखी मन माही, पिए वियोग सम दुख जग नाही। परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया है कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है। प्राणनाथ करुणायतन सुंदर सुखद सुजान, तुम बिन रघुकुल कुमुद विधियु सुरपुर नरक समान। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुंदर, हे सुखों के देने वाले, हे सुजान, हे रघुकुल कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना स्वर्ग भी मेरे लिए नरक के समान है। मातु पिता अभगनी प्रिय भाई, अप्रिय परिवार सुहृद समुदायी, सासु ससुर गुर सजन सहाई, असुत सुंदर सुशील सुखदाई। माता पिता बहन, प्यारा भाई, प्यारा परिवार, मित्रों का समुदाय, सास ससुर गुरु स्वजन बंधु बांधव सहायक और सुंदर सुशील और सुख देने वाला पुत्र। अजह लगी नाथ अनेहरुनाते, अपिय बिनुती अहि तरिनुते ताते। अतनु धनु धामु अधरनि पुर राजू, अपति विहीन सबु शोक समाजू। हे नाथ, जहाँ तक स्नेह और नाते हैं, पति के बिना स्त्री को सभी सुर से भी बढ़कर तपाने वाले हैं। शरीर, धन, घर, पृथ्वी, नगर और राज्य पति के बिना स्त्री के लिए यह सब शोक का समाज है। अब भोग रोग सम आभूषण भारू, अजम जातना सरिस संसारू। अप्राणनाथ तुम बिनु जग माही, अमो कहूँ सुखद कतहु कछु नाही। भोग रोग के समान है, गहने भार रूप हैं और संसार यम यातना के समान है। हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कहीं कुछ भी सुखदाई नहीं है। अजिय बिनु देह नदी बिनु बारी, अतैसिय नाथ पुरुष बिनु नारी। नाथ सकल सुख साथ तुम्हारे, असरद बिमल विधु बदनु निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना जल के नदी, वैसे ही हे नाथ बिना पुरुष के स्त्री है। हे नाथ, आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के निर्मल चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त होंगे। खग मृग परिजन नगरु बनु, बल कल विमल दुकूल, अनाथ साथ सुर सदन समा, परन साल सुख मूल। हे नाथ, आपके साथ पक्षी और पशु ही मेरे कुटुंबी होंगे, वन ही नगर और वृक्षों की छाल ही निर्मल वस्त्र होंगे, और पर्णकुटी माने पत्तों की बनी झोपड़ी ही स्वर्ग के समान सुखों की मूल होगी। अब वन देवी वन देव उदारा, अकरी हहि सासु ससुर समसारा। कुश किस लय साथरी सुहाई, अब प्रभु संग मंजु मनोजतुराई। उदार हृदय के वन देवी और वन देवता ही सास ससुर के समान मेरा मेरी सार संभार करेंगे और कुशा और पत्तों की सुंदर साथरी बिछौना ही प्रभु के साथ कामदेव की मनोहर तोशक के समान होगी। अकंद मूल फल अमीय आहारू, अवध शौध सत सरिस पहारू। अछिनु छिनु प्रभु पद कमल बिलोकी, अरही औ मुदित दिवस जिमि को की। कंद मूल और फल ही अमृत के समान आहार होंगे और वन के पहाड़ ही अयोध्या के सैकड़ों राजमहलों के समान होंगे। क्षण क्षण में प्रभु के चरण कमलों को देख देख कर मैं ऐसी आनंदित रहूंगी जैसी दिन में चकवी रहती है। अब बन दुखनाथ कहे बहु तेरे, अभय विषाद परिताप घनेरे। अप्रभु वियोग अलवलेश समाना, सब मिली हो ही न कृपा निधाना। हे नाथ, अपने बन के बहुत से दुख और बहुत से भय, विषाद और संताप कहे, परंतु हे कृपा निधान, वे सब मिलकर भी प्रभु आपके वियोग से होने वाले दुख के लवलेश के समान भी नहीं हो सकते। अस जिए जानी असुजान शिरोमणि, अलइये संग मोहि छारिय जनी। अबिनती बहुत करो का स्वामी, अकरुणा मैं उर अंतर जामी। ऐसा जी में जानकर हे सुजान शिरोमणि, आप मुझे साथ ले लीजिए, यहाँ न छोड़िए। हे स्वामी, मैं अधिक क्या विनती करूँ, आप करुणामय हैं और सबके हृदय की अंदर की जानने वाले हैं। राखिए अवध जो अवधि लगी, रहत न जानी हही प्राण। अदीन बंधु सुंदर सुखद, शील स्नेह निधान। हे दीन बंधु, हे सुंदर, हे सुख देने वाले, हे शील और प्रेम के भंडार, यद्यपि यदि अवधि चौदह वर्ष तक मुझे अयोध्या में रखते हैं तो जान लीजिए कि मेरे प्राण ही नहीं रहेंगे। मोहि मग चलत न होई हही हारी, अच्छिनु छिनु चरण सरोज निहारी। सब ही भांति पिए सेवा करी हूँ, अम्मा रग जनित सकल श्रम हरि हूँ। क्षण क्षण में आपके चरण कमल को देखते रहने से मुझे मार्ग में चलने में थकावट न होगी। हे प्रियतम, मैं सभी प्रकार से आपकी सेवा करूंगी और मार्ग में चलने से होने वाली सारी थकावट को दूर कर दूंगी। अब पाए पखारी अब बैठी तरु छाई, अकरी हूँ बाऊ मुदित मन माही। श्रम कन सहित श्याम तनु देखे, अकह दुख शमऊ प्राण पति पेखे। आपके पैर धोकर पेड़ों की छाया में बैठकर मन में प्रसन्न होकर हवा करूंगी, पंखा झेलूंगी। पसीनों की बूंदी सहित श्याम शरीर को देखकर प्राणपति के दर्शन करते हुए दुख के लिए मुझे अवकाश ही कहाँ रहेगा। असम महित्रिन अतरु पल्लवडासी, अपाय पलोटहि सब निशिदासी। अब बार बार मृदु मूरति जोही लागही तात बयारी न मोही। समतल भूमि पर घास और पेड़ों के पत्ते बिछाकर यह दासी रात भर आपके चरण दबाएगी। बार बार आपकी कोमल मूर्ति को देखकर मुझको गर्म हवा भी न लगेगी। अको प्रभु संग अमोहि चित बनिहारा, असिंध बधुहि जिमि ससक सियारा। मैं सुकुमारी अनाथ बन जोगु, तुम ही उचित तप मो कहु भोगु। प्रभु के साथ रहते मेरी ओर आंख उठाकर देखने वाला कौन है? अर्थात कोई नहीं देख सकता। जैसे सिंह की स्त्री सिंहनी को खरगोश और सियार नहीं देख देख सकते। मैं सुकुमारी हूँ और नाथ बन के योग्य हैं। आपको तो तपस्या उचित है और मुझको विषय भोग। ऐसे बचन कठोर सुनी, जो न हृदय बिलगान, तो प्रभु विषम वियोग दुख सही यही पाबर प्राण। ऐसे कठोर वचन सुनकर भी जब मेरा हृदय न फटा तो हे प्रभु, मालूम होता है कि ये पामर प्राण आपके वियोग का भीषण दुख सहेंगे। अस कही सिए अबिकल भई भारी, अब बचन वियोग न सकी संभारी। आ देखी दशा आ रघुपति जिए जाना, आ हठी राखे नहीं राखी प्राणा। ऐसा कहकर सीता जी बहुत ही व्याकुल हो गई। वे वचन के वियोग को भी न संभाल सकी। अर्थात शरीर से वियोग को बात तो अलग रही, वचन से भी वियोग की बात सुनकर वे अत्यंत विकल हो गई। उनकी यह दशा देखकर श्री रघुनाथ जी ने अपने जी में जान लिया कि हठपूर्वक इन्हें यहाँ रखने से ये प्राणों को न रखेंगी। कहे उ कृपाल भानुकुलनाथा, अपरिहरि सोचु चलहु बन साथा। नहीं विषाद कर अवसर आजू, बेगी करहु बन गवन समाजू। तब कृपाल सूर्यकुल के स्वामी श्री रामचंद्र जी ने कहा कि सोच छोड़कर मेरे साथ वन को चलो, आज विषाद करने का अवसर नहीं है, तुरंत वन गवन की तैयारी करो। कही प्रिय बचन अप्रिया समुझाई, लगे मातु पद आशीष पाई। बेगी प्रजा दुख मेटब आई, जननी निठुर बिसरी जनि जाई। श्री रामचंद्र जी ने प्रिय वचन कहकर प्रियतमा सीता जी को समझाया। फिर माता के पैरों लगकर आशीर्वाद प्राप्त किया। माता ने कहा, बेटा जल्दी लौटकर प्रजा के दुख को मिटाना और यह निठुर माता तुम्हें भूल न जाए। अब फिर ही दशा विधि बहुरी की मोरी, आ देखी हूँ नैन मनोहर जोरी। असुदिन सुधरी तात कब होई हई, जननी जियत बदन विधु जोई हई। हे विधाता, क्या मेरी दशा भी फिर पलटेगी? क्या अपने नेत्रों से मैं इस मनोहर जोड़ी को फिर से देख पाऊंगी? हे पुत्र, यह सुंदर दिन और शुभ घड़ी कब होगी जब तुम्हारी जननी जीते जी तुम्हारा चांद सा मुखड़ा फिर देखेगी। बहुरी बक्ष कही लालु कही, रघुपति रघुबर तात, कबही बोलाई लगाई हिये, हरसि निरिखियउ गात। हे तात, वत्स कहकर, लाल कहकर, रघुपति कहकर, रघुबर कहकर, मैं फिर कब तुम्हें बुलाकर हृदय से लगाऊंगी और हर्षित होकर तुम्हारे अंगों को देखूंगी। लखी स्नेह आकातरी महतारी, अब बचनु न आब विकल भई भारी। राम प्रबोधु किन्न विधि नाना, असमऊ स्नेहु न जाई बखाना। यह देखकर कि माता स्नेह के मारे अधीर हो गई है और इतनी अधिक व्याकुल है कि मुंह से वचन नहीं निकलता, श्री रामचंद्र जी ने अनेक प्रकार से उन्हें समझाया। वह समय और स्नेह वर्णन नहीं किया जा सकता। तब जानकी सासु पग लागी, सुनिए माए मैं परम अभागी। सेवा समय दैय बनु दिन्हा, मोर मनोरथु सफल न किन्हा। तब जानकी जी सास के पांव लगी और बोली, हे माता सुनिए, मैं बड़ी ही अभागिनी हूँ। आपकी सेवा करने के समय दैव ने मुझे वनवास दे दिया, मेरा मनोरथ सफल नहीं किया। अतजब क्षोभु अजनि छारिये छोहू, अकरमु कठिन कछु दोषु न मोहू। सुन सिए बचन सासु अकुलानी, दशा कबनी विधि कहो बखानी। आप क्षोभ का त्याग कर दें, परंतु कृपा न छोड़िएगा। कर्म की गति कठिन है, मुझे भी कुछ दोष नहीं है। सीता जी के वचन सुनकर सास व्याकुल हो गई। इनकी दशा को मैं किस प्रकार बखान कर कहूँ? अब बार ही बार अल्लाह उरलिन्ही अधरि धीरजु सिख आशीष दिन्नी। अचल हो अहि बातु तुम्हारा, जब लगी गंग जमुन जल धारा। उन्होंने सीता जी को बार बार हृदय से लगाया और धीरज धरकर शिक्षा दी और आशीर्वाद दिया कि जब तक गंगा जी और जमुना जी में जल की धारा बहे तब तक तुम्हारा सुहाग अचल रहे। सीतहि सासु आशीष सिख दिन्नी अनेक प्रकार, अचली नाई पद पदुम शिरु अतिहित बार ही बार। सीता जी को सास ने अनेकों प्रकार से आशीर्वाद और शिक्षाएं दी और वे सीता जी बड़े ही प्रेम से बार बार चरण कमलों में सिर नवाकर चली। हर समाचार अजब लक्ष्मण पाए, अव्याकुल बिलख बदन उठी धाये। कंप पुलक तन नयन शरीरा, अगहे चरण अति प्रेम अधीरा। जब लक्ष्मण जी ने समाचार पाए तब वे व्याकुल होकर उदास मुंह उठ दौड़े। शरीर कांप रहा है, रोमांच हो रहा है, नेत्र आंसुओं से भरे हैं। प्रेम से अत्यंत अधीर होकर उन्होंने श्री राम जी के चरण पकड़ लिए। कही न सकत कछु चितवत ठाड़े, अमीनु दीन जनु जलते काढ़े। सोचु हृदय विधि का होनिहारा, सब सुख सुकृतु सिरान हमारा। वे कुछ कह नहीं सकते, खड़े खड़े देख रहे हैं। ऐसे दिन हो रहे हैं मानो जल से निकाले जाने पर मछली दीन हो रही हो। हृदय में यह सोच है कि हे विधाता, क्या होने वाला है? क्या हमारा सब सुख और पुण्य पूरा हो गया? मोह कहु काह कहब रघुनाथ, रखी हही भवन की लई हही साथा। राम बिलो की बंधु कर जोरे देह गेह सब सन तृणु तोरे। मुझको श्री रघुनाथ जी क्या करेंगे? घर पर रखेंगे या साथ ले चलेंगे? श्री रामचंद्र जी ने भाई लक्ष्मण को हाथ जोड़े और शरीर तथा घर सभी से नाता तोड़े हुए खड़े देखा। अब बोले बचनो राम नयनागर अशील स्नेह सरल सुख सागर। तात प्रेम वश जनि कदराहूं असमुझी हृदय परिणाम उचाहू। तब नीति में निपुण और शील स्नेह सरलता और सुख के समुद्र श्री रामचंद्र जी बोले कि हे तात, परिणाम में होने वाले आनंद को हृदय में समझकर तुम प्रेम बस अधीर मत हो। मातु पिता गुरु स्वामी शिखा सिर धरि करहि शुभाय अलहेउ लाभुति न जन्म कर, न तरु जन्मु जग जाए। जो लोग माता पिता गुरु और स्वामी की शिक्षा को स्वाभाविक ही सिर चढ़ाकर उसका पालन करते हैं, उन्होंने ही जन्म लेने का लाभ पाया है, नहीं तो उनका जगत में जन्म व्यर्थ है। असजिए जानी सुनहु सिख भाई, अकरहु मातु पितु पद से बकाई। भवन भरत रिपसूदन नाही, राउ वृद्ध मम दुख मन माही। हे भाई, हृदय में ऐसा जानकर मेरी सीख सुनो और माता पिता के चरणों की सेवा करो। भरत और शत्रुघ्न घर पर नहीं है, महाराज वृद्ध हैं और मन में, उनके मन में मेरा दुख है। अब मैं बन जाऊं तुम ही लई साथा, अहो सब ही विधि अवदाना था। गुरु पितु मातु प्रजा परिवारू, सब कहु परई दुसह दुख भारू। इस अवस्था में मैं तुमको साथ लेकर बन जाऊं तो अयोध्या सभी प्रकार से अनाथ हो जाएगी। गुरु, पिता, माता, प्रजा और परिवार सभी पर दुख का दुसह माने भार आ जाएगा। रहूं करहूं सब कर परितोषु, अन्न तरु तात होई हही बर दोषु। अजासुराज अप्रिय प्रजा दुखारी, असो नृप अवसि नरक अधिकारी। अतः तुम यही रहो और सबका संतोष करते रहो, नहीं तो हेता तो बड़ा दोष होगा। जिसके राज में प्यारी प्रजा दुखी रहती है वह राजा अवश्य नरक का <clears throat> अधिकारी होता है। रहूं तात असनीति बिचारी, सुनत लखनु भय व्याकुल भारी। असियरे बचन सूखी गए कैसे, अपरसत तुहिन तामरसु जैसे। हे तात, ऐसे नीति विचार कर तुम घर रह जाओ। यह सुनते ही लक्ष्मण जी बहुत ही व्याकुल हो गए। इन शीतल वचनों से वे कैसे सूख गए, जैसे पाले के स्पर्श से कमल सूख जाता है। उतरुनाबत प्रेम बस गहे चरण अकुलाई, नाथ दासु मैं स्वामी तुम तजहु तकाह बसाई। प्रेम बस लक्ष्मण जी कुछ उत्तर से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। उन्होंने व्याकुल होकर श्री राम जी के चरण पकड़ लिए और कहा कि हे नाथ, मैं दास हूँ और आप स्वामी हैं, अतः आप मुझे छोड़ ही दे तो मेरा क्या बस है। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। संकट मोचन कृपा निधान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव जय शिव शंभो, हर हर महा।